तो हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक स्टोरी सुनाने वाली हूँ, एक रियल स्टोरी कि भैया कैसे बने सैया। जो भाई होता, भाई के साथ कैसे एक बहन करती है शादी। जानिए पूरा सच इस वीडियो में। तो नमस्कार दोस्तों, मैं मधुलिका आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Madhulika U P R B L और मैं हूँ मधुलिका। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बहुत ही प्यारी स्टोरी सुनाने वाली हूँ। इस स्टोरी को प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, पूरा देखिएगा। एक बार ये स्टोरी सुनेंगे, आपका मन अंदर से मतलब इतना मन मोह लेगा कि मैं, मेरे पास वो वर्ड नहीं, वो शब्द नहीं है जब ये स्टोरी को मैंने खुद पढ़ा। तो दोस्तों, ये एक रियल स्टोरी है। लखनऊ की एक लड़की रहती है जिसका नाम पूजा रहता है और एक लड़का रहता है लखनऊ का ही जिसका नाम राहुल रहता है। बल्कि दोस्तों, फिर उसके बाद क्या होता है, उस टाइम पे ये करीब सन 2010 की बात है। सन 2010 में जो रीमा रहती है, रीमा उस समय बीए की पढ़ाई कर रही होती है और जो राहुल रहता है, राहुल उस समय भी बीए की पढ़ाई ही करता, वो भी पढ़ाई ही करता। तो राहुल का कॉल आता है रीमा के पास। तो रीमा जब उठाती है, क्योंकि उस समय जो है नोकिया के फ़ोन चलते थे, किसी के घर में रहते थे, किसी के घर में नहीं रहते थे। तो रीमा जैसे कोचिंग वगैरह जाती थी, उसको आने के टाइम पे देर हो जाता था, यानी लेट आती थी घर, तो उसके घर वालों ने उसे एक छोटा सा नोकिया का फ़ोन दिया था। फिर उसके बाद क्या होता है कि रीमा के पास कॉल आता है और रीमा जब फ़ोन उठाती है, बात करती है, तो वो बोलता है, हेलो, मैं विवेक। उसने अपना नाम बदल के बोला, मैं विवेक बोल रहा हूँ। तो रीमा जो बोलती है कि मैं पूजा बोल रही हूँ। देखिए बात जानिएगा, रीमा बोलती है मैं पूजा बोल रही हूँ और जो राहुल बोलता है मैं विवेक बोल रहा हूँ। दोनों लोगों ने आपस में नाम बदल लिया। पहले तो रीमा बोलती है हटाओ ये रॉन्ग नंबर काट देती, फिर वापस दोबारा आता तो फिर वो बात करती, बोलती है, उसको लगता है कि चलो यार टाइम पास करते हैं थोड़ा सा, क्या मेरा जाता, अपनी फ्रेंड सर्किल में बात की, हाँ चलो थोड़ा सा टाइम पास करते। टाइम पास की वजह से उस फोन से जब बात करती है तो वो बोलती है हाँ भैया मैं जो हूँ, मेरा नाम मेरा नाम जो है पूजा है। और वो उधर से बताता मेरा नाम विवेक है। फिर धीरे धीरे इन लोगों में बात होती रहती होती रहती। तो पूजा कहती है, पहले यहाँ पे आप सुनिएगा, इसको बाद में बताती हूँ। पूजा की एक सहेली रहती है जिसका नाम रेनू रहता है।
तो रेनू के ज़रिए पूजा जो है, रेनू ही कहती पूजा से कि तुम फ़ोन उठाओ, ये है, वो है। उसके ज़रिए से वो मिलती है उस लड़के से और क्योंकि उसको पता रहता कि ये रॉन्ग नंबर है और जो रेनू रहती है, रेनू सोचती है कि मैं नहीं, ये मेरी फ्रेंड है, ये भोली है, इसको फंसाती हूँ, इस, ये बात करेगी, मैं नहीं बात, क्योंकि उस समय रेनू जो है वो दूसरे लड़के से बात कर रही थी और जो पूजा यानी बनी हुई है रीमा रीमा को किसी से मतलब नहीं था, कोई नहीं, सिर्फ़ पढ़ाई ही करती थी, उसको कुछ नहीं पता था कि ये फ़ोन क्या होता, क्योंकि उस ज़माने में ज़्यादा फ़ोन भी नहीं थे। हाँ चालू हुए थे नए नए। फिर उसके बाद क्या होता है दोस्तों कि दोनों लोगों में बातें होते होते फिर बातें होती जाती होती जाती अच्छा लगने लगता है। रीमा को भी अच्छा लगने लगता है और उधर राहुल को भी अच्छा लगने लगता है। बात करते करते, फिर बात करते करते दोनों में प्यार बदल जाता है। दोनों सोचते हैं, बहुत लंबा टाइम हो गया, लगभग एक साल हो जाते हैं। दोनों लोग बहुत चाहते हैं एक दूसरे को, बेथा चाहते हैं, मगर एक साल हो गया, अभी मुलाकात नहीं हुई। ना तो रेनू की हुई है राहुल से और ना राहुल की रेनू से हुई। मगर ये दोनों लोग अपना नाम बदलते हैं और नाम बदल के जो रीमा है अपना नाम बताती हैं, पूजा है, और जो राहुल है वो अपना नाम विवेक बताते हैं। दोनों लोगों में बातें होती हैं, बहुत ज़्यादा बात होती है, दो दो तीन तीन घंटे बातें होती हैं, कब मिलोगे हम लोग, शादी करेंगे वगैरह वगैरह। और हाँ दोस्तों, जब रीमा ने जब बात किया था, किससे, राहुल से जब बात किया था, तो उसने बोला था कि मैं आपको भैया बोल सकती हूँ, तो उसने कहा हाँ आप भैया बोल सकते हो। फिर राखी बांधने तक का वादा हो गया। मगर कहते हैं ना, राखी बांधने वाला वादा कहाँ चलता। दोनों में इतनी बातें हुई, धीरे धीरे कब प्यार में बदल गई, दोनों लोगों को पता नहीं हुआ। फिर एक दिन होते करते क्या होता है कि जो रीमा रहती है, रीमा पढ़ने के लिए दिल्ली चली जाती है। अब राहुल को पता चलता कि रीमा जो है दिल्ली चली गई, यानी जो पूजा बन के जाती, पूजा दिल्ली चली गई। राहुल परेशान रहता है कि पूजा दिल्ली गई है, कहीं दिल्ली में जाके वो हमें तो ना छोड़ दे, बहुत परेशान रहता। फिर पूजा और विवेक दोनों लोग फैसला करते हैं क्यों ना हम दोनों लोग एक बार ज़रूर मिले, क्योंकि उस टाइम पे व्हाट्सएप नहीं चलता था। सन 2010 में व्हाट्सएप वगैरह बहुत चलता ही नहीं था, तो ना तो फोटो एक दूसरे के पास भेज सकते थे ना तो कुछ। अच्छा, जो पूजा थी वो सीधी सादी थी, उस टाइम पे उसके पास सोशल अकाउंट कोई भी नहीं था, ना तो फेसबुक का ना तो कुछ उसके पास नहीं था। मगर जो विवेक था, विवेक के पास सोशल अकाउंट था। उसने कई बार कहा कि रीमा यानी पूजा, तुम अपनी फ़ोटो एक मुझे भेज दो यार, मुझे देखना है, मुझे देखना है कि तुम कैसी हो, ऐसी हो, कैसी भी हो, हम शादी करेंगे। यहाँ तक बात हो जाती दोनों लोगों में।
फिर उसके बाद जब वो दिल्ली पहुँच जाती है तो दिल्ली में, क्योंकि उस टाइम पे उसके पास टाइम ही टाइम रहता, ऐसे घर के काम रहते, घर वाले रहते, कैसे बात करें, वहाँ पे टाइम रहता है। तो रीमा का जो मन है पूजा का, यानी पूजा और रीमा एक ही लड़की है, उसका जो मन है वो पढ़ाई की तरफ से छोड़ के बातों में उससे ज़्यादा होता है। दो दो तीन तीन घंटे निकल जाते थे रात में, ये दोनों लोग बातें करते थे आपस में, बहुत बातें करते थे, और नहीं तो मैसेज के थ्रू बात करते थे, क्योंकि उस टाइम पे मैसेज का भी ज़माना था। अब उसके बाद भी क्या होता है कि ये जो पूजा रहती है और विवेक रहता है, दोनों सोचते हैं क्यों ना एक बार हम दोनों लोग मिले। फिर उसके बाद पूजा और विवेक मिलने का फैसला बनाते हैं। उसी जगह पे दिल्ली में जो विवेक रहता, विवेक का एक कजिन्स बोल सकते हैं, चाचा का लड़का रहता, वो भी वहीं पढ़ाई करता, शायद बीटेक वगैरह कुछ कर रहा था। तो वो कहता है कि मेरा यहीं भाई रहता है, मैं उससे मिलने आऊँगा और तुम भी यहाँ मिल जाना मुझे। फिर उसके बाद दोनों लोग दिल्ली के स्टेशन में मिलते हैं और ये आता है, ये पहले पहुंच जाता, कॉल करता, कहाँ हो कहाँ हो कहाँ हो। पूजा थोड़ा देर से पहुंचती है। फिर उसके बाद दोनों लोगों में बातें होती। अच्छा, जो पूजा थी, क्योंकि कॉल से ही जानती थी, कभी विवेक को देखी नहीं थी, जैसे ही स्टेशन में जाती है, क्योंकि विवेक पहले से वहाँ पहुँचा रहता है, वो कॉल करता है, कॉल जो है पूजा उठाती है, बात करती है, विवेक उसके साइड से निकलता है और उसको शायद टच करता है या उसको कुछ, हाँ, उसको बोलता है कि तुम मुझे पहचान नहीं पा रही हो, नहीं मुझे पहचान नहीं पा रही, वो बोलता मुझे पहचान नहीं पा रही हो। तो वो बोलती है पूजा क्या इडियट कहेगा, उसको डांट देती है कि पता ही कौन सा आवारा लड़का आके मुझसे बात कर रहा है, क्योंकि उसे नहीं पता था कि यही विवेक है। फिर उसके बाद वो दूसरी जगह बैठ जाती, दूसरे साइड में स्टेशन के, और कॉल करती है, बोलती है आप कहाँ हो, मैं इस जगह पे हूँ। फिर कुछ देर बाद वहाँ विवेक पहुँचता है। मानो जब विवेक और पूजा मिलते हैं एक दूसरे से तो उनके आंख से आंसू निकलता है, क्योंकि लगभग डेढ़ साल हो गया था दोनों लोग रॉन्ग नंबर पे बात किए, और रॉन्ग नंबर कब प्यार में बदल गया दोनों को पता ही नहीं चला। फिर उसके बाद बातें होती, बहुत ज़्यादा बातें होती, दोनों लोगों में प्यार होता, दोनों लोग सोचते हैं मुझे अब शादी ही करना है, तुमसे ही करना है शादी। मगर यहाँ पे जो विवेक रहता है वो दूसरी कास्ट का रहता और पूजा जो रहती है वो भी दूसरी कास्ट की रहती है। पूजा जो है, पूजा जो पंडितों में आती है और विवेक जो है वो ठाकुर रहता है। अब दोनों लोगों की शादी कैसे होगी, मगर विवेक कहता है कि मेरे घर वाले मान जाएंगे, मेरे पापा मान जाएंगे, मेरी मम्मी, क्योंकि विवेक दो भाई रहते हैं। फिर उसके बाद पूजा चली जाती है बंगलौर जाती है, उसके पेपर हो जाते, पेपर होने के बाद वो बंगलौर जाती घूमने की वजह से और विवेक को कहती है कि मैं दूसरे, मेरे लिए लड़का देखा जाए, मैं लड़का देखने जा रही हूँ। बल्कि ऐसा कुछ नहीं रहता, वो उसको चिढ़ाती है, उसको बोलती है। फिर उसके बाद वो चली जाती बंगलौर अपने भाई के पास, वहाँ उसके भाई रहते हैं तीन, उसके भाई रहते भाई भाभी, वहाँ वो चली जाती है। अब विवेक जो है इधर टेंशन में आ जाता है कि पूजा मुझे छोड़ के चली गई, पूजा ने ये किया, पूजा, क्योंकि विवेक भी सच्चे दिल से पूजा को चाहता, पूजा भी चाहती है सच्चे दिल से। फिर उसके बाद वहाँ जाके, क्योंकि वो पहुँच जाती है, पहुँच जाती है वो बंगलौर, वहाँ पे उस समय रोमिंग करता था, वहाँ बात नहीं हो पाती थी कि यहाँ का सिम वहाँ चला जाए, वहाँ चला जाए, तब नहीं होता था, रोमिंग करती थी, बात नहीं हो पाती थी। फिर उसके बाद विवेक को लगा कि अब पूजा मुझे नहीं मिलेगी, उसने पूजा से बात की और अपने घर वालों से इतनी जल्दी फटाफट बात की, मुझे शादी ही करना है। बल्कि लड़की के जो भाई थे उसने विवेक से झूठ बोला, विवेक के घर वालों से झूठ बोला कि हम इस कास्ट के हैं, बल्कि वो उस कास्ट के नहीं रहते। विवेक रोता है, परेशान रहता है, तड़पता है, पूजा भी तड़पती है कि हम दोनों की शादी हो जाए, मगर कहाँ शादी हो सकती है, एक पंडित और दूसरा ठाकुर था, तो कहाँ से शादी होगी। फिर उसके बाद क्या होता है कि दोनों लोग अलग हो जाते हैं और इधर जो है पूजा के घर वाले पूजा की शादी के लिए तैयारी बनाते हैं, पूजा की शादी करनी है बहुत जल्दी, क्योंकि विवेक जो रहता है जिस लड़की से, जिस लड़के से पूजा ने प्यार किया था, यानी फ़ोन पे ही, कभी वो लोग मिले नहीं थे, हाँ मिले थे, एक दूसरे को देखे थे, मगर ऐसा कुछ भी नहीं था उन लोगों के बीच में। फिर उसके बाद जो है विवेक रहता है, उसको लगता है कि अब पूजा मुझे नहीं मिलेगी, वो डिप्रेशन में आ जाता, अपने घर वालों को समझाता, उसके घर वाले नहीं मानते। उसी समय विवेक जो है नींद की दवा खा लेता। अब पूजा को तो पता नहीं है कि विवेक नींद की दवा खा लिए, मगर भगवान का अच्छा रहता है कि विवेक बच जाता है। जो नींद की दवा रहती है उनके घर वालों को पता चलता, लांदन फांदन उसको हॉस्पिटल लेके जाते और उसको जगाया जाता, नींद नहीं आने देते, मतलब जो विवेक है वो बच जाता है। अब पूजा के घर वाले पूजा के लिए रिश्ता ढूँढने लगते हैं कि मुझे शादी ही करनी है पूजा की।
दोस्तों, कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई है, यहीं पे एक ट्विस्ट आने वाला है कहानी में। फिर उसके बाद उसके घर वाले कहते हैं कि मैं पूजा की अब जल्दी से जल्दी शादी कर देंगे, क्योंकि कहते हैं लड़की के हाथ जितनी जल्दी पीले हो जाए अपनी इज्जत से बचा जा सकता। घर वाले इधर लड़का ढूंढते हैं, पूजा के लिए लड़का मिल जाता, उससे शादी हो जाती। और इधर जो विवेक रहता है उसको पता भी नहीं चलता कि पूजा की शादी कब है, क्योंकि वो जो पूजा रहती, पूजा के पास से फ़ोन वगैरह कुछ नहीं रहता उसके पास, क्योंकि उसके घर वालों को पता हो जाता। फिर उसके बाद क्या होता है दोस्तों, पूजा परेशान रहती है, मगर जो उसके सामने दिखता है उसको अपनाती है, क्योंकि वो प्रेजेंट में जीती है ना कि पास्ट में। वो सोचती वो तो मेरा कल था, चलो आज मैं अपना अच्छा बनाऊं, सामने वाला जो भी मेरा जीवन साथी मिला उसको अच्छा मैं प्यार दूं, अच्छे से रहूं। फिर पूजा की शादी होती दूसरे के साथ, और उधर विवेक को अभी पता नहीं है कि पूजा की शादी हो गई है। फिर पूजा की शादी होती, पूजा ससुराल चली जाती, ससुराल में ठीक रहती पूजा, और पूजा का जो हस्बैंड है उसके लाइफ में कोई और रहता, पूजा को पता नहीं। हाँ, मगर विवेक ने पूजा से ये बात जरूर बोली थी, तुम्हें मैं इतना प्यार करता हूँ, जिससे भी तुम्हारी शादी होगी ना, उसके पास पैसा तो बहुत रहेगा मगर वो तुम्हें प्यार नहीं करेगा। तो पूजा की लाइफ में वही होता है कि पैसा तो पूजा की लाइफ में बहुत होता है, मगर उसके हस्बैंड जो है उससे लाइक नहीं करते, उससे वैल्यू नहीं करते। एक दिन क्या होता है, पूजा और पूजा के हस्बैंड कहीं जाते हैं तो ट्रेन में, जिस ट्रेन से पूजा और पूजा के हस्बैंड जा रहे थे लखनऊ में वापस, वहीं पे विवेक मिलता है और पूजा को देखता, पूजा के हस्बैंड को देखता है। पूजा भी परेशान रहती, विवेक शादी कर लेता, पूजा परेशान रहती है, विवेक को देखती है, फिर नीचे सिर कर लेती, फिर विवेक को, क्योंकि पूजा के दिमाग में ये रहता कहीं विवेक ऐसा तो ना बता दे कि ये तुम ऐसे हो वैसे हो, मतलब क्योंकि हस्बैंड के सामने कोई किसी की लाइफ के बारे में बताएगा तो क्या होगा, आप लोग जानते हो। फिर उसके बाद उस समय विवेक को पता नहीं रहता कि इसके हस्बैंड इसको प्यार नहीं करते, इसको वो नहीं करते। फिर एक दिन दोनों लोगों को लगता है कि कैसे बात किया जाए। फिर फेसबुक में जो विवेक रहता, फेसबुक में पूजा का अकाउंट ढूंढता ढूंढते ढूंढते, क्योंकि अब टाइम आ गया है सन पंद्रह, सन 2015, तो उस टाइम पे मोबाइल जो है चलने लगे, जियो सिम भी आ गए थे, डाटा भी मिल रहा था बढ़िया। फिर वहाँ से फेसबुक से देखते हैं, दोनों से बात होती है। और उसके बाद तो दोस्तों कहानी का ट्विस्ट ये है।